हेलो वाट्सअब गाइज मैं नेम इस विमद बादू थाफा एंड टूडे इंडिस वीडियो गूविल सी टाइप एसर्षन इन टाइप इसकिप ने हिंदिस तो एलाइट स्विकेन जी हाँ गाइज में आपको बाता आना चाहूंगा कि आज वम इस वीडियो में देखेंग कि टाइप एसर्षन इन टाइप स्क्रिप्ट चले गाइज शुरू करते हैं सबसे पहले गाइज आपको बाताना चाहूंगा कि अगर अभी तक अपने मेरे चनल थापा टेक्निकल को सब्सक्राइब नहीं कि प्लीज गाइज इसको सब्सक्राइब कर लिजे फॉर वाल दी बताने से पहले सिंपल सब्सक्राइब एक टेक्निकल जिसका अगर आप देखोगे टाइप क्या है इस ट्रिंग है ठेकर मैंने अपने प्रिविस वीडियो में बता चुका है कि कैसे आप स्ट्रिंग का यूज कर सकते हो I mean कैसे आप टाइप पता लगा सकते हैं और इसको कैसे डिक्लेर करना कितने टाइप के टाइप होते हो सब मैंने बाता है यहां पर देख सकते हो इतने सारे मैंने बनाया अगर मुझे पाता लगाना तो मैं क्या करना मैं सिर्फ एंटर करूंगा और मेरा इंटरिशन्स मिल चुका है और मिलने का रीजन यह था क्योंकि यह एक इस्ट्रिंग टाइप का वेरेबल है और यह जो लेंथ है वह हम स्ट्रिंग के साथ कर सकते हैं अगर यह तो ठीक है यह तो ठीक है किसी यूजर ने कंदल वेल्यू के साथ उसको डिकलेर किया तो ठीक है लेकिन लेकिन अब अगर जावस कीट होता तो इसको एक स्ट्रिंग बांता लेकिन अब अगर इसपे मैं हुबर करूंगा तो आप देख से क्यों गार ना अब यह श्रिंग नहीं रहा यह अब any type का हो चुका है मैंने अल्रेडी बता है any होता है number होता है boolean होता है string होता है array होता है तो यह अब चाह चुक है any any मतलब कुछ भी number भी उसकरो string भी उसकरो कुछ भी boolean कुछ भी उसकरो तो अब अगर मैं technical link करता हूँ और यहाँ पर अगर मैं dot use करता हूँ तो मुझे वो beautiful intelligence नहीं मिल रहा है तो guys यहाँ पर अब हमारा type assertion काम पर आता है तो type assertion क्या होता है type assertion बोलता है कि basically यह चाहता है कि यह explicitly हमारे type script compiler को बाता है कि जो variable हम use कर रहे है वो किस type का है ताकि हम उस type के मदद से हम beautiful intelligence को use कर सके समझे हो तो type script आए वो आपको समझ गया simple इतना समझ गया कि explicitly it tells the type script compiler that the variable we are using is of which type किस type कर ताकि हम उसको मतलब मदद ले सके हमारे editor में कि वो अगर string type का तो मुझे suggest करो भई इसके methods कौन कौन से simple तो वो देखे कैसे करना है अभी आपने देखा मेरे नहीं use कर पा रहा उसको तो उसको अगर use करना तो we have two types दो तरिके से कर सकते हैं दो forms है पहला है by using an angle bracket अगर आप angle bracket को as a prefix use करते हो तो देखे आपको simply angle bracket में वो type लिखना है जिस type का आप चाहते हो कि यह आपका ही variable हुए है तो मैं चाहते हो कि मेरा यह string type का variable है simple तो हमेंने लिख दिया string and आपको क्या करना यह and square bracket use करना ठीके sorry round bracket use करना इस तरिके से तो जैसे all right यहां पर मैंने semicolumn नहीं दिया था all right ठीक देखे तो देखा guys कितने इस पर लिए type script on that time हमें error बता देता type script sorry javascript में ऐसा लिए होता था तो आप मैं अगर dot use करना boom guys आप देख सकते यह देखे आप मुझे वापत से हो मेरे methods का जो एक intelligence से वह मुझे मिल चुक है तो अगर मुझे length से तो मैं length लिख दूगा इस तरिके तो यह था पहला तरीका type session का जिसके through हम explicitly हमारे type script compiler को बताएंगे कि जो variable हम use कर रहें वह किस type का है simple this is it यह था पहला तरीका दूसरा तरीका देखे अब वापस अगर मैं थापा technical लिखता हूं dot करता हूं नहीं मिलेगा वो क्यूंकि मुझे वो type session यूज करना ही पड़ेगा जब तक हम इस से कर रहें अगर simply अगर आप equal to subscribe लिख जाता तो काम बन जाता लेकिन अगर किसी ने नह syntax का यूज करेंगे तो देखे तो मुझे simply क्या करना पड़ेगा यहां पर जाना है ठीक है ठीक है यहां पर मैं जैसी जाता हूं अब यहां पर देखे मुझे क्या लिखना है थापा technical यह जो मेरा variable का नाम है variable as string बस आपको इतना कर देना तो आपको variable का नाम आपको लिख द dot is करते है वापस से we have this beautiful intelligence तो आप उसका यूज कर सकते है तो आई हो गैस आपको वीडियो समझाओगा है यह चीज यहां रखना कि यह जो हम type assertion use करते है तो यह runtime में हमारे जो variable है उसका type को change नहीं कर दता है यह सिर्प वर्स जब तक हम coding कर रहे है तब तक compilation time में बस यह type script compiler को यह बताना कि यह जो variable यह इस type का है ताकि हम उसके method यह मनलब ताकि हम intelligence का use ले सके simple intelligence का मादद ले सकी उसके लिए use होता है इसका runtime से कुछ लेना देना नहीं है ठीक है तो I hope guys आपको वीडियो पसंद आया अगर आपको समझ गया होगा कि यह type assertion क्या होता इसकी कितनी value है तो guys अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आ तो प्लीज इसको like कीजिए अपने दोस्तों के साथ share कीजिए और हाँ अगर थोड़ा साही पसंद आ प्लीज गैस इसको subscribe कर लिजे और अपने सारे दोस्तों के साथ share कीजिए because मैं चाहता हूँ at the end तक 10K हो जाएगा 10,000 हो जाए कर दोस्तों के साथ